Hello friends, welcome back to the series of internal security. आज से हम लोग चैप्टर टू स्टार्ट कर रहे हैं। मैं चैप्टर वन फिनिश कर चुका हूँ, अब हम लोग बढ़ेंगे चैप्टर टू में, ठीक है। लेकिन चैप्टर टू से मैं थोड़ा सा एक इवोल्यूशन करने जा रहा हूँ कि मैं अब से बुक से देखकर नहीं पढ़ाऊँगा, मैं खुद का एक हैंड रिटन नोट्स लिख लिया हूँ पहले से ही और मैं अब इससे पढ़ाऊँगा। अगर ये पसंद आए तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आ रही हैं, अगर नहीं पसंद आ रही होंगे तो आप वो भी कमेंट कर दीजिएगा, मैं नोट्स बनाना बंद कर दूंगा। और आपको इसका ये जो पीडीएफ से मैं पढ़ा रहा हूँ, ये जो नोट्स है, अगर आपको ये चाहिए तो हमारा जो व्हाट्सएप का चैनल है उस पर ज़रूर ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा चैनल का नाम क्या है, UPSC world. लेक्चर नाइन है ये। इससे पहले हम लोग आठ लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं जो कि चैप्टर वन था। अशोक कुमार का बुक फॉलो कर किया जा रहा है और ये चैप्टर टू है। हैंड रिटन नोट्स है। नोट्स कहाँ मिलेंगे, व्हाट्सएप पे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे हो जाएगा। अब देखिए चैप्टर टू है terrorism, role of external state and non state actors. देखिए यहाँ पे दो टर्म आए हैं, external state and non external state. मैं इसके बारे में बहुत डिटेल से पढ़ाई करूंगा, आगे समझा भी दूंगा कि नॉन स्टेट क्या बोलते हैं और एक्सटर्नल स्टेट किसे कहते हैं। पर इससे पहले जो ये शब्द आई है हमारे सामने Terrorism को लेकर, वो Terrorism आखिर किसे कहते हैं, तो चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखी हुई है कि Terrorism जो है, it is a planned, organised and systematic use of violence. समझ पा रहे हैं, कोई भी वायलेंस हमारे इंडिया में होता है वो अगर प्लान किया हुआ हो, मतलब पूरा पूरा सोची समझी साजिश हो, ठीक है, ऑर्गेनाइज्ड हो, पूरा एकदम तरीके से काम किया गया हो और एक सिस्टमेटिक से किया गया कोई भी वायलेंस हो, याद रखिए क्या यहाँ एक शब्द जुड़ गया वायलेंस, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है, Terrorism बोला जाता है। किसके कारण के आखिर लोग ये प्लान करेंगे, क्यों वायलेंस करने के लिए, लेकिन क्या कारण है कि वो इतना वायलेंस करना चाहेंगे, तो उनका बहुत सारे रीज़न हो सकता है, जैसे कि पॉलिटिकल रीज़न, रिलीजियस रिलीजन और मे बी आइडियोलॉजिकल पर्पस। मैं एक एक करके सारे समझाऊंगा क्या होंगे, पॉलिटिकल में क्या क्या आ जाता है, रिलीजियस में क्या क्या आ जाते हैं और आइडियोलॉजिकल में क्या क्या आते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा और समझा दूं कि देखिए पॉलिटिकल में क्या आते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई अभी के टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है खालिस्तान को लेके, वे लोग कनाडा से क्या कर रहे हैं, आ, हमारे यहाँ पे टेरर फैला रहे हैं। तो वो जो काम किया जा रहा है वो किसके लिए, रिलीजियस के लिए किया जाएगा। वे लोग डिमांड कर रहे हैं कि हमें एक अलग सेपरेट कंट्री चाहिए, तो वो भी एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, वो वायलेंस क्रिएट कर रहा है हमारे कंट्री में, किसकी वजह से, एक रिलीजियस की वजह से। पॉलिटिकल भी होते हैं, कहीं अगर मान लीजिए कोई रैली निकाल रहा है, ऐसा समझ के जाइए मैं कोई पॉलिटिकल पार्टी की तरफ नहीं जा रहा हूँ, लेकिन कोई पॉलिटिकल पार्टी है जो चाहती है कि वहाँ दंगा हो जाए ताकि वो पॉलिटिकल पार्टी बर्बाद हो जाए, ठीक है, जो वहाँ जिसका गवर्नमेंट है, ऐसे लोगों की विचारधारा होती रहती है। तो अगर वैसा कोई विचारधारा वाला पार्टी रखती है तो वो जो वायलेंस क्रिएट किया जाएगा एक ऑर्गेनाइज्ड, वो क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे आपके पॉलिटिकल, पॉलिटिकल Terrorism, ठीक है। और फिर एक लास्ट आता है आइडियोलॉजिकल पर्पस। तीन पर्पस बताया है यहाँ पे, पॉलिटिकल, रिलीजियस और एक आइडियोलॉजिकल। आइडियोलॉजिकल में मतलब आप समझिए कि कोई एक आइडिया, एक विचार कोई भी आपका है, आप उसको बढ़ाना चाहते हैं। मान के चलिए कोई साउथ वाले हैं, ठीक है, मैं कोई साउथ से अगर पढ़ रहे होंगे तो बुरा मत मानना, अगर मान के चलिए साउथ वाले हैं, उनका कहना है कि नहीं हिंदी को हम प्राइम लैंग्वेज बनने नहीं देंगे कंट्री का, हमारे रीजनल को भी दिया जाए, तो ये एक आइडियोलॉजिकल थिंकिंग हो गया, वो अपने एक आइडिया, आइडिया दे रहे हैं। अब इसके वजह से अगर कहीं प्लान्ड, ऑर्गेनाइज और वायलेंस क्रिएट हो जाए तो उसको क्या बोला जाएगा, आइडियोलॉजिकल Terrorism। मैंने सारे क्लीन कर दिए ताकि आप लोग को पढ़ने में दिक्कत ना हो। आगे आते हैं, टेरर जो है ना, जो आतंक है, वो एक वर्ल्ड प्रॉब्लम है। ऐसी बात तो नहीं है कि जो टेरर है वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में होती है, बाकी कहीं कंट्री में होती ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इंडिया में होगी और दूसरे कंट्री में कुछ नहीं होगा, ठीक है, ऐसी बात तो नहीं है। ये टेरर जो है सो पूरी दुनिया की प्रॉब्लम है, लेकिन ये बहुत डिले हो गया। क्या चीज़ डिले हो गया? इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस मिलने के लिए कि हाँ टेरर नाम का चीज़ भी कुछ होता है, Terrorism नाम का भी चीज़ कुछ होता है, इसको वर्ल्ड में एक्सेप्ट मिलने यानी यूएन में इसको एक्सेप्ट मिलने के लिए बहुत डिले हो गया। इतने डिले हो गया कि कोई एक्सेप्ट ही नहीं करना चाह रहा होगा कि, कि कोई टेरर नाम का चीज़ भी होती है। तो आखिर ऐसा क्या है, ऐसी क्या वजह हो गई कि लोगों ने एक्सेप्ट ही नहीं किया कि टेरर नाम का कोई चीज़ होता है। तो इसका ना डायरेक्टली दो रीज़न है, ठीक है। एक तो है फ्रीडम फाइटर और दूसरा है Terrorism थ्रू अनदर स्टेट। अगर मैं आपको फ्रीडम फाइटर का बताऊं तो मान के चलिए यहाँ कहीं पाकिस्तान का मैप है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो मैं आपको बताऊं यहाँ कहीं पाकिस्तान है और पाकिस्तान का एक छोटा सा प्रोविंस है बलूचिस्तान। बलूचिस्तान जो है सो हमेशा से समझिएगा, बलूचिस्तान जो है सो हमेशा से पाकिस्तान से डिवाइड होकर एक अलग कंट्री बनना चाहता है, पर पाकिस्तान की गवर्नमेंट इसे एक्सेप्ट नहीं करने देगी। लेकिन जो पाकिस्तान के जो लोग हैं जो गवर्नमेंट के ही अगेंस्ट हो जा रहे हैं, ठीक है, ताकि हमें एक सेपरेटिस्ट भावना लाया जाए, तो ये तो गवर्नमेंट के लिए टेरर हुआ, लेकिन जो यहाँ के लोग हैं उनके लिए क्या हुआ, एक टाइप से फ्रीडम फाइटर हो गए, ठीक है। वो गवर्नमेंट के लिए टेरर है, बट एक टाइप से वो क्या हुआ, लोगों के लिए, वहाँ के जो लोग हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान जो है, नहीं बलूचिस्तान जो है सो पाकिस्तान से अलग हो जाए, तो उनके लिए क्या हुआ, एक फ्रीडम फाइटर हो गए। अगर मैं आपको एक और छोटा सा एग्जांपल दूँ तो जो महात्मा गांधी थे वो हमारे देश के लिए लड़े, और भी बहुत सारे लोग लड़े, गरम दल वाले भी लड़े थे, ऐसी बात नहीं है कि महात्मा गांधी ने ही लड़ाई किया, बहुत सारे लोगों ने लड़ाई किया। तो वो जो लड़ाई हुई तो वो ब्रिटिश लोग के लिए तो एक टाइप से आतंक रहा, पर एक इंडियन पर्सपेक्टिव से देखिएगा, उसे एक इंडिया की तरफ से नज़रिए से देखिएगा, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए क्या थे, वो एक फ्रीडम फाइटर थे। तो वही बोला जा रहा है कि जो आतंक किसी के लिए एक आतंक हो सकता है, लेकिन वो अगले के लिए एक फ्रीडम फाइटर होगा। और दूसरा है terrorism थ्रू अनदर स्टेट। अब जैसे कि हमारे वर्ल्ड में बहुत सारे डेवलप कंट्री हैं, जैसे कि यूएस है। अब यूएस जो चाहता नहीं है कि कोई उससे आगे बढ़े, समझ पा रहे हैं ना, तो उससे कोई आगे बढ़ जाए ये यूएस को बर्दाश्त नहीं। तो यूएस क्या करता है कि जो छोटे मोटे कंट्री हैं उनसे क्या वो करते हैं कि आतंक फैलाते हैं। वो दूसरे स्टेट, अनदर जो स्टेट है वो खुद नहीं इन्वॉल्व होंगे, वो दूसरे स्टेट से क्या करेंगे कि आ, आ, वो जो है सो आतंक फैलाएंगे और जो भी मामला होगा वो यूएन में खुद लिपट लेंगे। तो वही कह रहा है terrorism थ्रू अनदर स्टेट, वो खुद नहीं लड़ेंगे लेकिन किसी दूसरे से। और यही कारण है कि इसको वर्ल्ड में एक्सेप्टेंस नहीं मिला। एक्सेप्टेंस कब मिला? जब यूएस में अटैक हुआ था 9/11 का, याद है ना। तो ये जो 9/11 का अटैक हुआ तब वो यूएस को होश आया, अच्छा ये जो चीज़ है वो हमारे लिए नहीं है, सेकंड पॉइंट हमारे लिए नहीं है और ना फर्स्ट पॉइंट है। तब उनको ध्यान में आया कि अच्छा terrorism नाम का भी चीज़ है, और तब इसको इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस मिला है। लेकिन वो भी इतना क्लियर नहीं मिला है जिससे कि क्या हो सके कि हम लोग किसी भी टेरर को आइडेंटिफाई कर सकें। देखिए अब आगे डेफिनेशन पे आते हैं। ये तो हो गई कि वर्ल्ड में इसका क्या भी रोल है। अगर मैं इसको इरेज कर दूँ ताकि आप लोग को पढ़ने में दिक्कत ना हो, मैं इसे इरेज कर दे रहा हूँ एक मिनट के लिए।
ठीक है, अब आगे डिफिनेशन पे आते हैं। तो देखिए डिफिनेशन जो है ना किसका, टेरर का, वो कोई ऑफिशियल डिफिनेशन है ही नहीं। कोई नहीं कह सकता कि टेरर क्या है। अगर मान के चलिए आप, जैसे कि अगर मान के चलिए कनाडा है, फ़िलहाल के लिए कनाडा और इंडिया का न्यूज़ बहुत ज़्यादा फेमस है, तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए कनाडा का न्यूज़ लेता हूँ। जो वहाँ पे कनाडा पे जो व्यक्ति था उसका मर्डर हो गया, ठीक है, उसे इंडिया ने मारा या कौन मारा अभी तक पता नहीं चल पाया, लेकिन जो कनाडा के लोग हैं उनके लिए तो एक जो है सो उनके ही लोग मरे हैं, लेकिन इंडिया के लिए कौन मरा, एक आतंकवादी मरा, ठीक है। तो वहाँ के जो है सो एक निवासी मरा, पर हमारे लिए एक आतंकवादी मर गया, ठीक है। तो ये जो एक्सेप्टेंस है वो वर्ल्ड ने कभी दिया नहीं, किसी को समझ में नहीं आता कि कौन terrorist है। किसी के लिए वो terrorist है तो किसी के लिए वो एक फ्रीडम फाइटर है। तो इसीलिए जो ऑफिशियल डिफिनेशन है वो हमारे यहाँ वर्ल्ड में कुछ है ही नहीं। No any definition accepted by member of countries. अगर मान के चलिए कोई आप एक डेफिनेशन निकालते हैं आतंकवादी का कि हाँ जो हाँ साइबर क्राइम करे वैसा वैसा, तो 195 जो कंट्रीज़ हैं, वैसे तो 195 हैं, और कितने कंट्रीज़ यूएन में ज्वाइन किए हुए हैं तो वह है 200, ठीक है, approx sorry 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 one ninety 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 one ninety countries जो हैं सो ज्वाइन किए हुए हैं यूएन को। कितने? 190। इतने सारे कंट्रीज़ में से सारे लोग तो एक्सेप्ट होना चाहिए, सारे ने तो कम से कम हाफ, लेकिन हाफ के लिए भी डिफिनेशन बहुत बदल जाती है, ठीक है। इसीलिए कह रहा है कि कोई कंट्री एक डिफिनेशन पे एक्सेप्ट कभी हुआ ही नहीं है, इसीलिए हमारे वर्ल्ड में कोई भी ऑफिशियल डिफिनेशन नहीं है किसके बारे में, terrorism के बारे में। But we can say that terrorism is, देखो terrorism क्या है, terrorism है किसी स्टेट को टेरर करना, किसी स्टेट को टेरर करना, किसी लोगों को पैनिक करना या किसी का दिमाग से खेलना, ये भी एक क्या है, terrorism है। फिर से समझना, किसी स्टेट में टेरर यानी वहाँ पे आतंक का भय बनाना, वहाँ किसी लोगों को पैनिक करना और किसी के दिमाग के साथ में उनको फियर दिलाना कि तुम जो हो से गलत हो, ये भी एक terrorism है। किसके द्वारा ये terrorism, ये जो काम है वो किसके द्वारा किया जाता है? ये किया जाता है एक इंडिविजुअल के द्वारा भी किया जा सकता है और एक ग्रुप या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन के भी द्वारा किया जा सकता है। अब अगर इंडिविजुअल का एग्जाम मैं एग्जांपल दूं तो कोई एक सिंगल आदमी भी यह कर सकता है, कोई ग्रुप भी कर सकता है और कोई ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन में जैसे कि अगर मैं आईएसआई को बताऊं, आईएसआई तो क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये भी कर सकती है ग्रुप भी और इंडिविजुअल, किसके थ्रू। अब वो लोग क्या करते हैं, वो करते हैं फोर्स करते हैं, उन्हें क्या करते हैं, मजबूर करते हैं और क्या करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, ठीक है। फॉर किसके लिए, for acceptance of their demand. वो अपने डिमांड, जो भी उनका डिमांड है कि वो जो टेरर फैला रहे हैं उनका कुछ ना कुछ डिमांड होगा ना, वो अपने डिमांड को पूरा करने के लिए, क्यों पूरा करने के लिए, बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल, रीजनल और आइडियोलॉजिकल गोल के लिए वो जो टेरर फैला रहे हैं, अपने कामों को मनवाने के लिए लोगों को मजबूर कर रहे हैं, वो जो एक इंडिविजुअल के द्वारा वो क्या हो जाएगा, वो एक terrorism है। अगर मैं आजकल के टाइम पे बताऊं तो ध्रुव राठी, वो ध्रुव राठी क्या करता है ना कि गंदे गंदे फैक्ट्स वगैरह भी प्रेजेंट कर देता है, तो वो भी एक टाइप से terrorism है, वो terrorism का डिफिनीशन में आता है। और तो यहीं से मैं हम लोग का जो नोट्स है वो कंप्लीट होता है। अब जो चैप्टर में यहाँ से है, आज का हम लोग का पोर्शन ख़त्म कर देते हैं। Terrorism है वही मैंने आपको बताया, सारे कुछ यही मेंशन किए गए हैं, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और यही सब था, बाकी कुछ नहीं था। तो थैंक यू गाइस, वीडियो पसंद आई तो लाइक मारे, अगर नोट्स से अच्छा लगा तो हम मैक्स और मैं नोट्स और बनाऊंगा, अगर पसंद नहीं आई होगा तो वो भी बता दीजिएगा, मैं नोट्स से नहीं पढ़ाऊँगा। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।